सबसेरतavет और अब इसीष्य है है जल्दी से जल्दी बताईए आपको वा जा रही है है झाल झाल पॉलाइट अचल गुड मॉर्णिक गुड मॉर्रिग सबको गुड मॉर्णिक जो हुआज क्लिर है सबको कर दो करते हैं इस सेशन को ठीक है तो करते हैं स्टार्ट इस सेशन को और आज हम डिसक्स करने जा रहे हैं हमारे साइंस के साइंस के साइंस को लेकर रहा हूं है मेरा नाम है डॉक्टर विपन बढ़ते हैं आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बढ़ा दो आप मुझे डिफ्रन सोशल मेडिया के उपर फॉलौ कर सकते हैं जितने भी क्लास होती है वो टेलीग्राम चैनल की उपर आपको यहां पर मैं कर देता हूं मेरे साथ यहां पर लाइक फॉर्टी फाइल थाओं प्रस बचे जुड़े होए हैं तो आप भी आपके जुड़ सकते हैं आप मुझे इंस्टाग्राम की उपर भी फॉलौ कर सकते हैं आप मैं इसे परसनल कर सकते हैं यहां पर आपका कोई एक्जाम हो पेपर चैक्टर वाइस टॉपिक वाइस एंसी क्यों करना जाते हैं तो आप मेरा पेंड गोर्स लेसकते हैं थैन थाउजन एंसक्यों कोशन है डिफेंट डिफेंट एक्जाम को फोकस करके मैं यहां पर लग लग फोल्टर भी बनाए हैं बहुत सारी चीज़ें जो है आपके मॉक चीज़ें और बहुत सारी चीज़ें मैं इसमें अप्डेट करता ही रहता हूं कल भी मिने एक्जाम के लिए बीडियो डाली दी जो आपके 2021-22 में जो कोशन पूछे जा रहे हैं जब पूछे गए हैं जो भी एक्जाम हुए हैं उनके कोशन में इसमें डाले हैं तो मैं बह बिल्कुल basic topic वाई चीज़ें इसमें हमने study करी हैं अब आप इन courses को कहां से लेंगे दो जगा से study IQ app पे जा हमारी website studyiq.com जैसे ही इसको open करते हैं आपको screen की उपर ऐसे नजर आएगा home page यहां पे दिखेगा best selling courses view all का button इस button को दबाना जैसे आप दबाएंगे तो GS course भी नज 5000 mc course purchase करना है याद रखना और आप मेंसे बहुत सारे students जो है states state pcs के लिए भी त्यारी कर रहे होंगे जो मेरे से पढ़ रहे हैं अभी मैंने कुछ courses launch के हैं state pcs के लिए वो आपको दिखेंगे यहां पे just launch के button में इसको view all करना तो आपको यहां पे नजर आ जाएंगे वो पॉब्लिक सर्विस कमिशन के लिए भी हमने यह जो courses हैं launch के हैं और इसमें आप अगेल सभी courses के अंदर विपन 30 coupon code लगा के अपना discount आप ले सकते हैं विपन 30 coupon code लगा के clear इसके इलावा study IQ app के उपर आप कोई भी course purchase कर सकते हैं मतलब इनके इलावा भी अगर आप वो course purchase करते हैं चाहिए उसके उपर 0% हो 5% हो 10% discount हो अगर आप मेरा coupon code यूज़ करते हैं विपन 33 विपन 33 coupon code यूज़ करते हैं तो आपको maximum discount मिलेगा अगर आप इस coupon code को यूज़ करेंगे विपन 33 coupon code को यूज़ करेंगे तो maximum discount आपको मिलेगा ठीक है कोई भी course के उपर या रखना study IQ के किसी भी course के उपर चले इस्टार्ट करते हैं पहले कोशन से अगरे कि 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 अब को किसके बराबर होती है वन सरी वन कैलरी ओफ हीड इनरजी इस इक्विलेंट डैश हाव मैंनी जूल्स ऑफ मेकैनिकल इनरजी तो वह होती है मेरिया और वह एनरजी जो है से भी मिलती है और अ cambi generation है अव्यानी नंबर अब कर्वाइन ने सक्वे पूपर के सब्से कम एणरजी देखने को मिलेगी डिर्षे रह जोचे कांघ यो मिलतला और वह होती है यहांग है ऐसे सबसे इस चीज आपको पेपर में पूछी जाती है कि जो आपकी जो एक पेपर में कोशिन आता है जो मैं इसके साथ र्लेट कर रहा हूं पर आइड़ लू यहां से र्लेट करना चाहिए यह नहीं करना चाहिए हम कहते हैं बन किलो बाट आवर इस इकल टू हाव मैनी जूल्स यह कितने जूल्स के बरापर होता है देखें सीदी सी बात है किलो का मतलब क्या हो गया हजार चीक है हजार वाट हो गया आवर का मतलब क्या हो गया 60 minute 60 second clear तो इट मेंस यह कितना बन गया तो चतिस गुना टैंट रेस चुपार फाइव होता है तो इसमें पॉइंट लगा दिया और इसमें पॉइंट लगा के मिने यहां पर 6 कर दिया तो डैट मेंस 3.6 इंटो टैंट इस वाज 6 जूल पेपर में यह कोशन भी बहुत पूछा जाता है वन किलो वाट आवर इस इगल तो हाव मैंने जूल तो 3.6 इंटो टैंट इस वाज 6 जूल क्लियर यह याद रखना इंपॉरेंट है देखे जी कैलरी की जो एक यूनिट होती है यह बस यह प अगला वोशन बताईए जे फटावा शाबाश बॉक्साइट इस दा ओर ओफ बॉक्साइट जो है यह किस की ओर है बॉक्साइट जो है यह किस चीज़ की ओर है अयस्सक है अगर हम अर्थ क्रस्ट में जाते हैं धरती के अंदर जाते हैं अर्थ क्रस्ट में सबसे मिलने वाला जो मैटल जादा सबसे जादा मैटल जो है वो कौन सा है आपका अल्मिनियम सबसे जादा मिलने वाला मैटल देखने को मिलता है अल्मिनःट की एक ओर और भी है इस और क्लियर कलामाईप ओच चॉड़ल और होगा आप लोगों को G जिंक की यह ओर है जिंक बिल्कुल सही clear है जि बिल्कुल जिंक इस नोट जिंक पाई एक सेकंड लुके इस जिंक ब्लान जिंक ब्लान कैलामाई और जिंक काईट all these are the O's of the Zinc clear होके आप लोगो copper की बात करते हैं तो copper के अगर हम बात करें that is cuprite, copper glass, copper pyrite, so all these are the example of the copper, clear यह याद रखना है आपको, तो इस question का जो answer बनेगा, वो बनेगा आपका A is the correct answer, aluminium is the right one, but इसके इलावा भी हम paper में question और बढ़ सकते हैं, यही से हम interlate कर सकते हैं चीज़ों को कैसे, अगर aluminium की बात करी मैंने आपको बताया था कि धर्ती के अंदर सबसे मिलने वाला metal कौन सा है, aluminium है, और otherwise आपको पता है कि oxygen सबसे ज़्यादा मिलता है, clear, metal की बारे में पूछा जाए, तो आपका aluminium अंसर बन जाएगा, अब एक सीज़ मैं आपको और बता दूँ, जो हमारी crust होती है, अर्थ, अर्थ की जो crust होती है, वो बनती है सियाल और सीमा से, clear यह दिया रखना, silicon, aluminium, silicon, magnesium से, zinc की अगर हम बात करते हैं, मैंने आपको बता दिया, कि zinc जो है, आपका इनकी ओर यह है, अगर लोहे के उपर जंग लग जाती है, लोहे के उपर जंग लग जाती है, जिसे हम rusting कहते हैं, rusting कहते हैं, जा हम कहते हैं कि जो जो लोहा है, वो खराब होने लग गया, क्रोड होने लग गया उसके उपर हम एक परत चड़ा देते हैं जिसे हम क्या कहते हैं जिंक की परत और उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं गलबनी करण गैलबनाईजेशन कहा जाता है गैलबनाईजेशन ओफ आयरन कहा जाता है यह याद रखना इंपर्टन कोशन है सबसे ज़्यादा बेस्ट कनटर फीड एंड अलेक्टिसेटी कौन सा है आपका सिलवर को कहते हैं इसी दिए हम किसका यूज करते हैं कॉपर का इस्तेमाल करते हैं अब copper की बात करते हैं तो copper पहली पहला में जो है डिस्कवर किया गया था आपका चाल्पो लिठिक एज में तर पेला मैंटल जो है डिस्कवर किया गया था डैट वास्पार अंसर इसमें ऐसलय में और कशन दियो कि अ कर टैक्षा कि बहुत बड़िए है चलिए जी अगला कोश्य बताईए जब कोई भी बॉड़ी हैसे आती है जो अर्थ की तरफ फ्रीली फॉल होती है उसकी इनर्जी क्या होगी जब भी कोई इनर्जी जो है मतलब किसी बॉड़ी को फ्रीली फॉल हैसे हम छोड़ देंगे तो हमेशा उसकी इनर्जी जो होती है वो चीज़ के बराबर होगी के कारण देखने को मिलती है कानेटिक इनर्जी जो होती है हाफ MP2 इसका फॉर्मूला होता है और प्रटेंशन इनर्जी का फॉर्मूला होता है MGH यह आपको याद रखना है तो इसमें क्या बनेगा बी इसकी इनर्जी चलिए अगला कोशन बता यह क्या बनेगा जी शापनेस ओफ ए टेलीविजन इमेज इस टर्म डेज जो हम कहते हैं कि जैसे अभी मैं बात करूँ यह एक तरह कर टेलीविजन आपकी तरह दिख रहा है चीक है आप लैक्टॉप देख रहे हैं जाप अपना फोन देख रहे होंगे तो उसकी शापनेस जो आ रही है वो किस से पता लगता है हम कहते हैं कि हमें क्वालिटी जो है नजर अच्छी से आ रही है आप मोईल में देख रहे होंगे लैक्टॉप में देख रह जो भी है आपके अलग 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 चीख है तो अगर आप हाई resolution में देखेंगे तो obviously बात है आपकी image जो है ज्यादा से खिल के आएगी clear आएगी तो इस question का answer का बनेगा आपका resolution is the correct answer resolution clear हो के आप लोगों को yes answer number D is the correct answer अब आपको एक चीज़ बताना चाहूंगा जो होता है TV होता है आपका TV के साथ एक इन्फ्राच करते है अब इमेज की अगर हम बात करते हैं तो इमेज की सहाण आँखों की टीवी में इमेज चलो चो भी है हमारे आगे fonkiem यह एकना इंपॉर्टन कोशेंता है है चलिए अगले कोशन की देए अगला पुशन बता ह। अगला वूशन बताईए शाबाश दब्लू कलर ओफ वाटर जो पानी का रंग नीला होता है स्मूदर के अंदर वो क्या क्या रीजन है मैंने हमेशा आपको बताया है कि जब भी आपको सिंगल कलर का फिनॉमेना आएगा यवेल-गहाई चीक है ये सब चीज तो हमेशा आती है स्कैρ्टरिंग ओफ 詞ाहत है आपके जो स्कार्ट होती है उसको हम कहते हैं आपका लिएंद सींगल कलर या होता है इसमें आपको एक तरीका याद करवाता हूँ, याद करने का तरीका, अगर कहीं पे भी कोई चीज शाइन कर रही है, तो वहाँ पे आता है total internal reflection का formula, मतलब उसका answer, total internal reflection की बात आती है, वहाँ पे, scattering आ गया single color, total internal reflection आ गया shine की बात, अगर हम बात करते हैं, कि जो light है, वो हो रही है, bend, light क्या हो रही है, आपकी अगर bend हो रही है, तो वहाँ पे फिनोमेना आता है, reflection का, ये भी आपको याद रखना है, पॉंट समझाया, अगर light bend हो रही है, तो reflection, shine हो रही है, total internal reflection, single color का फिनोमेना आ रहा है, तो scattering of the light, तो answer इसमें क्या बनेगा, C is the correct answer, answer number C, चलिए अगल question बताईए, the audible range for adult human being is, जो हमारी frequency है, सुनने की, वो इन में से कौन सी है, audible range कितनी है, हमारी adult human being कितनी है, तो वो है आपकी 20 से 20,000 hertz, इस question का अंसर का बनेगा, B option, 20 से 20,000 hertz is the correct answer, answer number B is the right one, clear, so hertz जो है, आपकी frequency की unit होती है, आवर्ती की unit देखने को मिलती है, so this is important one, clear, अगर आप से पूछा, कि loudness के unit किते क्या होते है, loudness के unit होते है, bell, clear, लेकिन practical unit कौन से होते है, आपके, decibel, ये भी आपको याद रखना है, decibel, answer इसमें क्या बनेगा, B is the correct answer, answer number B, अब आप देखें, जब हम सुनते है, sound आती है, तो sound की बात अगर आपसे paper में पूछा जाए, कि sound है क्या चीज, sound जो है, एक क्या है, mechanical energy है, मतलब क्या है, जो आपकी एक तो लंबी है, clear, मतलब इसको travel करने के लिए medium की जुरुत होती है, मतलब ऐसा नहीं है, कि कुछ भी हम कहीं कोई medium चाहिए, प्लस ये एक longitudinal wave होती है, longitudinal mechanical wave होती है, कौन sound, तो this is important one, तो इस question का अंसर क्या बनेगा, B option, that is 20 से 20,000 hertz, clear होगा आप लोगो, जे, ये आपकी audible आती है, अगर 20 hertz से नीचे चले जाएंगे, तो आपकी infrasonic हो जाएगी, जो हम नहीं सुन सकते, अगर 20,000 hertz से उपर चले जाएंगे, तो आपकी ultrasonic हो जाएगे, जैसे ultrasonic बगएरा में, ultrasonic wave होती है, sunar method में, sound navigation and range में आपकी ultrasonic wave होती है, ये पता होना चाहिए, देखेंगे, below 20 hertz, जो sound है, वो आपका elephant सुन सकता है, this is infrasound, infrasonic sound, clear हो गया, और इसमें 20 से 20,000 hertz की अगर हम बात करते हैं, तो ह हम सुन सकते हैं, over 20,000 hertz की बात करें, बैट हो गया, clear चमगादर, चमगादर एक ऐसे species है, जो ultrasonic waves जो छोड़ता भी है, और रसीब भी करता है, और इसकी range कितनी होती है, 20,000 hertz से उपर, जा 20 kilohertz से उपर देखने को मिलती है, so this is important one, चले जैंगे, अगला कोशन बताईगे, human blood, human blood is red in color because of the presence of, जो human blood है, उसका color red हो जाता है, किसकी presence के कारण, human blood का जो color है, वो क्यों होता है red, देखे जी, blood की अगर हम बात करते हैं, तो blood के दो component देखने को मिलते हैं, एक होता है heme, एक होता है आपका globin part, दो चीज़न से मिलके बनता है, heme जो है आपका component है, जो है iron का component, iron के उपर जंग लगती है, तो color red हो जाता है, that's why heme के कारण color red हो गया, आपका blood का color red हो जाता है, चीक है, heme के कारण, iron के कारण, this is important one, clear, global की अगर हम बात करते हैं, तो ये आपका protein होता है, जिसमें oxygen और carbon dioxide जो है, आपकी bind करती है, तो ये पता होना चाहिए, this is why this is red in color, अब बात यहाँ पर ये करते हैं, कि human blood जो है red है, color में क्यूं है, क्यूंकि उसके RBCs के अंदर क्या होता है, हिमोगलोबिन देखने को मिलता है, answer number one is the correct answer, अब जो red blood cells होते हैं, जो आपके RBCs होते हैं, RBCs क्या करते हैं, आपकी oxygen carbon dioxide की transportation में आपको help करते हैं, दूसरी बात अगर हम बात करें, blood के बारे में, so blood की pH value कितनी होती है, 7.4 होती है, और plus ये आपका fluid connective tissue होता है, तरल जी उत्तक उसको हम क्याते हैं, तो इस question का answer क्या बनेगा, a option is the correct answer, a option, yes, समझाए आप लोगं को, answer number one is the correct answer, answer number one, hemoglobin in red blood cells, answer number a is the correct answer, answer number a, चले जी, अगला question बताइए, अगला question बताईए, which of the following species on the earth is living fossil, surviving for more than 150 billion years, इन में से कौन सी पर जाती है, जो 500 सालों तक जो है, आपकी जीवत रहती है, तो ये कौन सा पाट आएगा, ठीक है, 150 billion years तक जो है, आपकी कौन सी स्पीशी जो है, जिन्दा रहती है, और जो जिन्दा भी रहती है, और प्रस इत और इसमें क्या बनेगा, A is the correct answer, हमारे इंडिया में और लिव रिडिले टर्टल जो होते हैं, मास नेस्टिंग करते हैं, ये कहां पे करते हैं, मास नेस्टिंग करते हैं, ये कहां पे करते हैं, मास नेस्टिंग करते हैं, ये कहां पे करते हैं, मास नेस्टिंग करते हैं, अ यह वह यह बहुत सब्सक्राइब करते हैं। पूश्य देखें जी क्या गयता है जो आपका प्लेसेंटा है भून को प्लेसेंटा से जोडने वाली जो सरंचना है उसे हम क्या क्या क्याते हैं जल्दी से जल्दी बताईए जी देखें जी क्या होता है बच्चे को मदर से जा फिर बच्चे को प्रेसेंटा से जोडने वाले जो आपकी स्ट्रक्चर होती है उसे हम क्या कहते है डैडिस अंबलाइकल कॉड़ उसको कहा दिया जाता है अंसर इसमें क्या बनेगा वन ऑप्शन बनेगा और लोगों को जी क्लियर हो गया और एक होती है एमनीयोन लेर बच्चे को बच्चे के बाहर एक लेर होती है जो उसको प्रटेक्ट करके रखती है डैडिस अंबल क्या कहते है रैडिस कॉपर्स gland कहा जाता है copper's gland clear यहां पे क्या होता है आपका यहां पे copper's gland के उपर जो है जितना भी semen होता है वो large amount में यहां पे क्या होता है आपका store किया जाता है फल्बो-yutral gland में clear this is very very important clear यहां पे final volume जो semen का होता है यहां पे store होता है plus mucus secretion के लिए यहां पे सारी चीज़ें दिखने को आपके मिलती है yes lubrication का काम करता है यहां पे yes बिल्कुर सही जे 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 clear होगे आप लोगों को तो इस question का जो answer बनेगा वो बनेगा one option that is umbilical cord one option is the right one umbilical cord so here is the umbilical cord जब बच्चा जरम लेता है तो umbilical cord को ही कटा जाता है placenta again जोडने के लिए nutrition के लिए आपको help करता है so uterus यहां पे uterus में ही बच्चा आपका मतलब जनब लेता है mother के uterus को हम क्या कहते है warm कहा जाता है यह द्यान है नहीं आपने चीज़ सुनी होगी आपने एक चीज़ सुनी होगी डाड़ीज सरगेसी आपने चीज़ सुनी होगी सरगेसी सुरगेसी का मतलब क्या होता है mother husband और wife एक है और उनका जो mother है mother से ले लिया egg और पिता से ले लिया सिमन और यह दोनों को जोड़ दिया और second mother के अंदर डाल दिया कहने का मतलब क्या है कि जो second mother है हमने rent के उपर लिया है क्या लिया है उसका warm लिया है जननकी uterus लिया है कहने का मतलब A और B का जो बच्चा है वो C के अंदर जो है uterus के अंदर जो है हम उसको बनपना जो है हम आई में न बच्चा वहां पर जनम लेगा तो डैट मिस हमने वांग और uterus को जो है कि राय पे लिया है अधर लिया है यह समझने की टर्म्स में आपको बता रहा हूं ताक्या आपको समझ आजाए ठीक है तो यह आपको पता होना चाहिए uterus वां इस इस इंपॉर्टर वां प्लियर ओगा आप लोगों को जी क्लियर होगया चलेज़िए अगले कोशन की तरफ चलते हैं हेपटाइटस is a है स जो आई धिक हूं होती है घंपाइटा के रहा है यह यह योगकि निप्र का क्लिया व्हां पर इंपाइटर लिवर्ड लिफडक बिदे निञने की 4 is the correct answer बहुत सार तरीके के hepatitis होते हैं लेकिन dangerous कौन सा है आपका C वाला dangerous होता है इसमें मृत्यू होती ही होती है पट हाँ बहुत सारी चीजे अभी discovery के उपर है invention चल रही है कि इस चीज से हम बच सके इस इस बेरी important clear और वाइरस की बात करते हैं वाइरस की study को हम क्या कहते हैं और पहला वाइरस जो इस वाइरस घेट इन्टा पूने के अंदर आपका आपका बात करते हैं लीवर की उपर लीवर की study को हम क्या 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 है है पेटा लॉजी कहा जाता है और लीवर जो है आपकी सबसे बड़ी ग्लैंग है यूरिया यहां पर बनता है ग्लाइकोजन यहां पर स्टोर होता है हमारा ब्लड क्लोटिंग के लिए जो कंपलसरी प्रूटीन होता है वो भी लीवर बनाता है ड़ीज फाइब लिए नोजन नगांपलसरी पूटीन फॉर ब्लड क्लोटिंग रखका ठका जमाने के लिए इस इंपॉर्टन वान फंगस की स्टडी को हम क्या कहते हैं माइकोल लॉजी फंगस की सटी को माइकोलोजी कहा जाता है क्लियर सो आल इस आर दा जो है आपके हैपाटाइड़ इस चलिज अगल इस आपके लिए विटामीन सी का जो रिचेस सोर्स है वो क्या है विटामीन सी के अगर हम बात करते हैं विटामीन सी को हम और क्या कहते हैं एसकॉर्बिक एसिड के नाम से जाना जाता है एसकॉर्बिक एसिड के नाम से जाना जाता है विटामीन सी को और विटामीन सी जो है सबसे ज़्याद देखने को मिलता है सिट्रस फ्रूट्स में डैड़ी जिन दा ओरेंज औरेंज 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 लेमन वगरा में देखने को आपको मिलता है अंसर नंबर सी इ कीज़ा वाटर सॉबल बिटामिन को मिलता है ने किस ने बताया था यह याद रखना और आप victimy की कमी से。itamin C की कमी जो होता है आपका स्कर्वी रोग हो जाता है . इस स्कर्वी रोग होता है . क्लियर यह याद लगना Orange Is The correct consideration सी अब मैं आपको इस दिए विञपिटाना चाहूँगा. विटामिन C के बारे में विटामिन C की कमी स्कर्वी हो गया और स्कर्वी में स्कर्वी में क्या होता है आपका स्कर्वी में होता है जो मसूडे होते हैं गम्स होते हैं चीक है गम्स होते हैं और दान्त बगारे ग्रम्ज में क्या होता है ब्लीडिंग होने लग जाती है यह आधर ना ब्लीडिंग होती है अगर आप विटामिल C की आपकी बॉड़ी में कमी है तो अंसर नंबर C is the correct answer तो मैं अगर मैं बात करता हूं तो इसमें होता है oxalic acid और oxalic acid आपको किसी में आपको और मदद करता है oxalic acid आपको रस्ट स्पोर्ट को खतम करने भी मदद करता है जंग के निशान को खतम करने भी आपको मदद करता है तो यह कुछ फूर फूर्ट है जहां पर आपका बहुत ज़्यादा विटामिन C का कॉंटेंट आपको देखने को मिलता है लेकिन औरेंज बगेरा में सबसे ज़्यादा कॉंटेंट देखने को मिलता है चलिए अगला अंसर बताईए अगला कुछ न बताईए जो बैटरी इस में यूज़ करते हैं लिठियम आइन बैटरी को हम यूज़ करते हैं अंसर न इसमें क्या बनेगा लिठियम आइन बैटरी का इस्तेमाल किया जाता है यहां पर यहां पर यहां पर जो है स्टेबल लेक्रोलाइट जो होता है यह चाहिए होता है विद रिकॉयट आयनिक कंड़क्टिविटी जिसमें कैथोड और रेनोड का का काम होता है आपको वर्किंग की सिच्टेशन में नहीं जाना क्योंकि वर्किंग कभी भी पेपर में नहीं पूछते जिस्ट ऐसा ही सिंपल कोशन पूछा जाएगा कि स्मार्टफॉन और मोबाइल में क्या यूज़ होता है यह लिए अगला कोशन बताइए क्या बनेगा सैफ्रन जो है यह आपका कहां से है सैफ्रन जो है आपका कहां से मिलता है हमें फ्लाट के कौन से हिस्सी से मिलता है सैफ्रन जाने की केसर कहां से मिलता है यह मिलता है हमें स्टिक्मा और स्टाइल से तो अंसर इसमें क्या बनेगा इट्स नॉट कलंक एंड शेली यह गलत है हिंदी में गलत अबर लिखा हुआ है stigma and strike अंसर इसमें क्या बनेगा fourth is the correct answer सैफरन की बात करते है तो जैसे जम्मू कश्मीर में आपका सबसे ज़्यादा मिलता है इंडिया में तो वहाँ पे इसको GI tag भी देखने को मिलता है GI tag ये क्या होता है highlands की उपर उगाया जाता है मतलब जो आपकी जमीन जो है उठी होती है वहाँ पे highlands की उपर उगाया जाता है और जम्मू कश्मीर में उस land कों क्या बोलते है करेवास बोला जाता है ये यादर ना और प्लस worldwide की अगर मैं बात करता हूँ अगर आपको मैं बात करूँ कि सैफरन जो सैफरन बाउल आफ कश्मीर सैफरन बाउल आफ कश्मीर हम किसे कहते है मतलब कश्मीर में भी कहां पे सबस्यादा बाउल आफ कश्मीर हम किसे कहते है सेफरन बाउल आफ कश्मीर इसको हम कहते हैं क्लियर आंसर नमबर डी इस दा करेक्ट असर स्टिग्मा एंड स्टाइल इस राइट वान स्टिग्मा एंड स्टाइल कि अगला कोशन बताईए इंस्टूमेंट यूज टो अब्ज़र्ब चेंजे इन दा सौलर सिस्टम जाने के अगर आपने सोर पर नाली में परिवर्तन का अनेरिक्शिन करना है तो उसमें कौन से टैलिस्कोप का इस्तिमाल किया जाता है Microscope, Electron Telescope, Hubble Telescope किसका इस्तेमाल करते हैं हम हमेशा चीज़ों को यूज़ करते हैं Hubble Telescope को यूज़ करते हैं दूर की चीज़ों को देखने के लिए तो अंसर इसमें क्या बनेगा Hubble Telescope is the correct answer Hubble Telescope very important Microscope तो होता है जो बहुत सुक्षम चीज़े होती है बहुत चोड़ चीज़ों को देखने के लिए Electron Telescope, Electrons बगारा की चीज़ों को Study करने के लिए Atomic Structures को Discuss करने के लिए वो चीज़ें यूज़ कोती है तो इस Question का अंसर क्या बनेगा That is Hubble Telescope Solar की बात करता हूँ तो Solar मतलब Sun के अगर मैं बात करूँ Sun is the center of the universe Sun के पास जो energy आती है वो Sun के पास energy कहां से आती है By the nuclear fusion ना भी किया सनलयान से देखने को आपको मिलती है ना भी किया सनलयान से Nuclear fusion क्लियर क्योंकि Sun is a star और star are made up of hydrogen Hydrogen और hydrogen मिलके क्या बनाते है आपके helium बनाते है यह आपको पता होना चाहिए ठीक है और this is also called the nuclear fusion यह याद रखना है आपको तो अंसर इसमें क्या बनेगा A is the correct answer that is Hubble telescope is the correct answer Hubble telescope अगला कोशन बताईए अगला कोशन देखेजिए fuse wire using electrical instruments are made up of देखें जो fuse wire होती है आपकी वो किस चीज़ के लिए यूज की जाती है पहली बात तो इसका low melting point होता है गलांग जो होता है इसका बहुत कम होता है ताकि हमें पता लग जाए अगर यह fuse wire जल गई तो अबिसकी बात हमें पता लग जाएगा तुरंट कि हां current बहुत ज़्यादा आ गया तो इसी देख fuse wire जो है यूज करी जाती है और यह बनी होती है lead or tin की answer number c is the correct answer lead or tin की बनी होती है PV और SN की बनी होती है अगर आपसे पूछा कि pure fuse pure fuse जो है वो किस की बनी होती है तो आपका अंसर बनेगा tin pure fuse जो है वो tin का बना होता है लेकिन fuse wire की बात करते हैं तो alloy of lead and tin का बना होता है answer इसमें c is the correct answer this is called a fuse wire clear यह आपने देखा होगा गरों में this is called fuse wire clear चले जे अगरां से बताईए EEG is used to measure the functioning of किस चीज की लिए EEG का मतलब क्या होता है electroencephalography electroencephalography और gram clear electroencephalogram अब इसमें encephalogram का मतलब क्या होता है brain brain के अगर हमने structures को ढूनना है उनके काम को ढूनना है तो वो है आपका that is EEG this is very important point clear answer number B is the correct answer अगर हम heart की बात करते हैं उसका functioning के लिए electrocardiogram आम देखने को आपको मिलता है यहां पे तो इस question का answer क्या बनेगा B option is the correct answer जो brain होता है brain brain जो है आपका protect होता है यह एक इसके around जो है एक layer होती है और एक आगे box होता है अगर मैं brain की बात करता हूँ brain के जो आगे layer है इसकौन क्या कहते है मेनिंजी कहा जाता है clear और आगे जो एक box है आगे वो होता है आपका cranium यह दोनों क्या करते है cranium और मेनिंजी क्या करते है यह क्या करते है दोनों क्या करते है brain को protect करके रखते हैं आपकी body में so answer इसमें क्या बनेगा B is the correct answer brain is the right one brain very important part चलिए उसके अगला answer बताईए अगला question देखे जी क्या करता है the number of neutrons in the nucleus of the plutonium plutonium nucleide that is PU 24294 अब बात यह कहता है कि इसमें से number of neutrons बताने हैं आपको क्या होंगे कितने होंगे अब यहां पेकर चीज में बात करता हूँ जो उपर वाला होता है वो होता है mass number चीक है और नीचे वाला होता है atomic number clear हो गया atomic number होता है the number of proton और electron present in an atom is called atomic number mass number होता है आपका number of proton plus number of neutron अगर हम mix कर दें तो mass number आजाता है अगर आपने neutron को निकालना है तो हमेशा हम mass number minus atomic number कर देते है तो number of neutron निकलाते है अब यहाँ पर देखो 242 से 94 निकाल दीजे 2 12 से 4 गए 8 आठ आजाएगा और 3 13 से 9 गए बन तेई से 9 गए कितने आजाएगे that is कितना आजाएगा 148 yes 148 clear होगे आप लोगो तो इस question का answer क्या बनेगा 148 is the correct answer 148 अब जब भी हम nuclear reactions करते हैं तो हम mainly हम uranium का इस्तेमाल करते हैं लेकिं uranium अगर नहीं है तो plutonium का भी इस्तेमाल कर लिया जाता है क्योंकि यह एक आपका radioactive substance है clear होगे आप लोगो radioactive substance वो substance होते हैं जहां पे alpha, beta और gamma rays जो है आपकी निकलती है end में हमेशा आपकी gamma rays निकलती है और इस process को हम क्या कहते हैं radio activity कहा जाता है radio activity इसको हम कहते हैं clear radio activity जो है किसने बताया था हमें Henry Bacquerel ने बताया था radio activity के बारे में Henry Bacquerel ने हमें बताया था तो इस इंपोर्टन वाँ answer number B is the correct answer 148 is the correct answer 148 चले जी अगला गोशन बताया क्या बताया क्या बात करता है देखे जी अगला गोशन देखे जी इंडिया इस वरकिंग क्लोजली विद विच कंट्री तो डेवलपे सूपर सॉनिक क्रूज मिजाई नेम्ड ब्रम्मोज ब्रम्मोज एक क्रूज मिजाईल है इंटर कॉंटिनेंटल मिजाईल है सूपर सॉनिक मिजाईल है अब बात ये करता है कि कौन सी इंडिया के साथ किस कंट्री ने बनाई थी एक्शनी जो ब्रम्मोज है ब्रह्मोस का नाम दो रीवर्स के बना हुआ है ब्रह डैडी इस कोल ब्रह्मा पुत्रा ब्रह्मा पुत्रा रीवर्स से और आपका मोस मतलब मोसो कोवा यह दो रीवर्स से जो है लेके आपका बना हुआ है नाम ब्रह्मा पुत्रा इंडिया की तरफ से है और मोसो कोवा जो है आपका रश्या की तरव से देखने को मिलता है से सारे लेक्टर्स पीडिया वगरा मैं यहां पर शेयर कर देता हूं मेरे साथ यहां पर 1,45,000 प्लस बच्चे जुड़े होए हैं तो आप भी आते जुट सकते हैं आप मुझे इंस्टाग्राम के उपर भी फॉलो कर सकते हो कोई एक्जाम है पेपर है डाउट्स है अगर करना चाहते हैं तो आप मेरा 10,000 की कोर्स ले सकते हैं इसमें चैप्टर वाइस टॉपिक वाइस तो कोशन है ही है प्लस बहुत सारी प्रिविएस इर्कोशन है डिफर्ट डिफर्ट एक्जाम के NCRD बेस मॉक टेस्ट वगरा भी देखने को मिलेंगे आपको यहां पे और ज करता हूं तो यह हमारा पूरा पूरा फेरी कोर्स है बिल्कुल बेसिक टॉपिक वाइस चीज़ें इसमें हमने स्टडी करी है अब आप इन कोर्स को कहा सिलेंगे स्टडी आइक्यू एप पर जाहा हमारी वेबसाइट स्टडी आइक्यू डॉट कॉम जैसे ही आप इसको पर मिल जाएंगी अगर आप बिल्कुल जीरो लेवल पे हो बिल्कुल जीरो लेवल मतलब बिल्कुल आप स्टार्टिंग से पढ़ना चाते हैं तो आपको जीए स्कूर्स पर चीज़ करने ना है लेकिन थोड़ा बहुत भी अगर आपको आईडिया ना एक्जाम का और ची करने हैं जो कि आपका यहां पे जस्ट लॉंच के बटन में देखने को मिलेगा यहां पे व्यूर्ण का बटन दबाना जैसे आप दबाएंगे तो आपको MPPCS के लिए कोर्स नजर आएगा 5000 एंस की कूर्स क्लियर ऐसे ही आपको बिहार पब्लिक सर्विस कमिशन के लिए और अगर उसमें कोई भी डिसकाउंट ना हो चाह थोड़ा बहुत हो अगर आप मेरा कूपन कोर्स करते हैं भी 33 तो आपको एक्स्ट्रा जो है 33% डिसकाउंट मिलेगा बंपर डिसकाउंट मिलेगा ठीक है तो गाइस यह है हमारे लेक्चर के अंदर गोशन बाकी जो भी चीज़े होंगी वह आपको पता लगती ही चली जाएंगी तो गुल्ड़ा गाइस टेक केर बाबाई एंड चैहन 33 तो गिसकाउंट मिलेगा जाएंग्ट तो गलाएंग।